नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विक्रम और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Study WiFi GK ki DUNIYA। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं BIHAR FOREST GUARD का टेस्ट सीरीज नंबर 12, यानी कि टेस्ट सीरीज नंबर 12, जिसमें हम जीके, जीएस और हिंदी के क्वेश्चंस का सॉल्यूशन देखने वाले हैं। जी तो जीके, जीएस और हिंदी के क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने हमारे चैनल Study WiFi GK ki DUNIYA को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे के दिए गए रेड बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ घंटे के बटन को भी दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो हमारा सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। और दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपको लगे कि इस वीडियो को लाइक कर देना चाहिए तो लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा ताकि हर किसी को वीडियो मिल सके। तो दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि भाग वन में होता है जीके का क्वेश्चन, भाग टू में मैथ का क्वेश्चन और भाग थ्री में जीएस का क्वेश्चन यानी कि साइंस का क्वेश्चन और भाग चार में हिंदी का क्वेश्चन होता है। तो भाग वन पहले देख लेते हैं। तो भाग वन में हम देखेंगे, तो इससे पहले देखने से पहले हम जरा कैमरा को कर लेते हैं जूम ताकि आप लोगों को अच्छे से क्वेश्चन दिख सके। जी हाँ दोस्तों, अच्छे से क्वेश्चन दिख सके, इतने में अच्छे से दिख जाएगा। थोड़ा और कर लेते हैं जूम, चलिए इतने में आप लोगों को अच्छे से दिख जाएगा। सबसे पहला क्वेश्चन है, यह जी दोस्तों यहूदियों के धर्म पाठ का नाम क्या है? तो मूसा संहिता जो है इसका मूल नाम है। अगला क्वेश्चन है तराइन का, जी हाँ तो तराइन की द्वितीय लड़ाई, जी हाँ तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तराइन की द्वितीय लड़ाई में पृथ्वीराज को किसने पराजित किया था? तो मोहम्मद गौरी ने पराजित किया गया था। तो अगला क्वेश्चन है, जिस समय, जी हाँ तो जिस समय जिस समय सत्रह सौ इकसठ में पानीपत की तीसरी लड़ाई में अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को हराया था, उस समय दिल्ली का शासक कौन था? तो शाह आलम द्वितीय दिल्ली का शासक था। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटेन शासन के दौरान तत्कालीन मद्रास प्रेसिडेंसी में रैयतवाड़ी प्रणाली की शुरुआत करने वाला कौन था? तो थॉमस मुनरो था। अगला क्वेश्चन है हमारा, जी हाँ तो हमारा अगला क्वेश्चन है, जी हाँ दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, निम्नलिखित में से किसके पतन से फ्रेंच क्रांति का आरंभ हुआ? तो वास्तलीन के पतन से फ्रेंच क्रांति का आरंभ हुआ। अगला क्वेश्चन है जी तो हमारा अगला क्वेश्चन बोला जा रहा है, भारत में प्रांतीय स्वायत्तता, जी हाँ तो स्वायत्तता शुरू की गई तो कब, किसके द्वारा शुरू की गई? तो भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा शुरू की गई। अगला क्वेश्चन है क्रिस्टोफर कोलंबस, जी हाँ तो क्रिस्टोफर कोलंबस कहाँ का था? तो इसका सही आंसर दोस्तों जिनोवा का था। अगला क्वेश्चन है हमारा टुंड्रा प्रकार, जी हाँ तो टुंड्रा टुंड्रा प्रकार की जलवायु का दूसरा नाम क्या है? तो ध्रुवीय जलवायु इसका दूसरा नाम है। अगला क्वेश्चन है लीबिया। जी हाँ तो लीबिया किस महाद्वीप में स्थित है? तो लीबिया अफ्रीका महादेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन है काराकोरम श्रेणी। जी हाँ तो काराकोरम श्रेणी कहाँ स्थित है? तो उत्तरी कश्मीर हिमालय में ये स्थित है काराकोरम श्रेणी। अगला क्वेश्चन है भारत में। जी हाँ तो भारत में सबसे लंबा बांध कौन सा है? तो हीराकुंड बांध जो है भारत का सबसे लंबा बांध है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है बारह नंबर क्वेश्चन बोला जा रहा है, ग्रीष्म ऋतु में तीव्र गर्मी एवं निम्न दाब के कारण विषुवत रेखा पर विषुवत रेखा पार कर आने वाली मानसून कौन सी मानसून होती है? तो दक्षिणी पश्चिमी मानसून होती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन है, संविधान के अंतर्गत भारतीय लोकतंत्र के आदर्शों को हम कहाँ देख सकते हैं? तो प्रस्तावना में देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि लोकसभा का, जी तो यदि लोकसभा का अध्यक्ष त्यागपत्र देना चाहता चाहे तो वह अपना त्यागपत्र निम्नलिखित में से किसे संबोधित करेगा? तो उपाध्यक्ष को संबोधित संबोधित करेगा। अगला क्वेश्चन है, प्रधान जी तो मंत्री परिषद, सॉरी दोस्तों, मंत्री परिषद की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो इसका सही आंसर दोस्तों प्रधानमंत्री करता है। अगला क्वेश्चन है जी तो हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत संविधान जी तो सॉरी दोस्तों, भारत विधानसभा सदस्य की अधिकतम निर्धारित संख्या कितनी है? तो 500 इसकी संख्या अधिकतम है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश अभी राजा द्वारा शासित है? तो सऊदी अरब जो है एक राजा द्वारा शासित है। अगला क्वेश्चन है हमारा जी हाँ तो अट्ठारह नंबर क्वेश्चन में बोला जा रहा है एस चंद्रशेखर, जी हाँ तो एस चंद्रशेखर को नोबेल पुरस्कार किस क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान के लिए दिया गया था? तो खगोल विज्ञान के क्षेत्र में इन्हें दिया गया था। अगला क्वेश्चन है पोलो, जी हाँ तो पोलो के प्रारंभिक खेल में प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो चार खिलाड़ी होते हैं। अगला क्वेश्चन है टेनिस में निम्नलिखित शॉट में कौन सा शॉट एक ग्राउंड स्टिक है जो हल्के से मारा जाता है ताकि यह बस नेट के उस पार चला जाए? तो ड्रॉप शॉट उसे बोला जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो बोला जा रहा है निम्न में से कौन, या तो निम्न में से कौन बिहार की ग्रामीण जनसंख्या के प्रतिशत को सही ढंग से व्यक्त करता है? तो पचासी प्रतिशत जो है सही व्यक्त करता है। अगला क्वेश्चन है ब्लैक होल सिद्धांत, जी हाँ तो ब्लैक होल सिद्धांत की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो एस चंद्रशेखर के द्वारा ब्लैक होल के सिद्धांत की खोज की गई थी। अगला क्वेश्चन है हमारा, जी हाँ तो हमारा अगला क्वेश्चन जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, भारत के सर्वाधिक लंबाई वाले चार राष्ट्रीय मार्गों को कौन शामिल करता है? तो इनमें से कोई नहीं इसका सही आंसर है। तो कौन राज्यों को कौन राजमार्गों को शामिल करता है? तो ये इसका सही आंसर होगा ग्रैंड ट्रंक रोड। अगला क्वेश्चन है हमारा जी तो अगला क्वेश्चन है, कहा जा रहा है भारत में जनसंख्या 2011 के अनुसार लिंग अनुपात कितना है? तो 940 व्यक्ति प्रति महिलाओं पे है। जी तो 940 महिला प्रति 1000 व्यक्ति पे है। अगला क्वेश्चन है, योजना आयोग ने गरीबी रेखा के निर्धारण के लिए उन्नीस में किस फॉर्मूले को मान्यता दी थी? तो लक्कड़ वाला फॉर्मूला। जी तो लक्कड़ वाला फॉर्मूला, लकड़ा वाला फॉर्मूला का मान्यता दी थी। अगला क्वेश्चन है जी तो हमारा अगला क्वेश्चन है, अर्थव्यवस्था के महत्वपूर्ण आर्थिक क्षेत्र कौन से हैं? तो उपयुक्त सभी, तो प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र और तृतीयक क्षेत्र तीनों ही महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन है गैलेना। जी हाँ, तो गैलेना का सबसे बड़ा निरपेक्ष निक्षेप बिहार के किस जिले में मिलता है? तो बांका जिले में मिलता है। अगला क्वेश्चन है सुरेश तेंदुलकर। जी हाँ, तो तेंदुलकर समिति के नवीनतम फॉर्मूले के अनुसार देश का सर्वाधिक निर्धन राज्य कौन है? तो बिहार जो है वो सर्वाधिक निर्धन जिला राज्य है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे बिहार विधानसभा का प्रथम अस्थायी अध्यक्ष होने का गौरव प्राप्त हुआ था? तो इसका सही आंसर दोस्तों श्री राम दयालु सिंह को यह प्राप्त हुआ था। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन है जी तो हमारा अगला क्वेश्चन है बिहार में सर्च your root. जी तो बिहार में सर्च your root योजना का संचालन निम्न में से कौन करता है? तो ए और सी इसका सही आंसर है। तो बिहार पर्यटन निगम और बिहार फाउंडेशन तीन दोनों मिलकर ये इसका संचालन करते हैं। चलेंगे अब भाग टू को स्किप करेंगे क्योंकि इसमें मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन होते हैं। अब चलेंगे भाग तीन की ओर, जिसमें कि आपके क्वेश्चंस होते हैं साइंस के। तो साइंस वाला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर छप्पन से है, जो कि कहा जा रहा है पहला क्वेश्चन में, जलवायु परिवर्तन के संदर्भ में उष्णकटिबंधीय जलवायु में जल चक्र का अध्ययन करने के लिए मेगा ट्रॉपिक्स मिशन के लिए राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र किस देश में स्थित है? तो यह फ्रांस में स्थित है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान हाथी रिजर्व, बाघ रिजर्व और बायोस्फीयर रिजर्व तीनों है? तो मानस टाइगर रिजर्व जो है इन तीनों को भंडारण है। अगला क्वेश्चन है हमारा जो तुम्हारा अगला क्वेश्चन है, जल उपयोग दक्षता की सही परिभाषित परिभाषा क्या है? तो बाष्पीकरण और अपवाह या उपसतह जल निकासी से पानी बचाना। अगला क्वेश्चन है जो तुम्हारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या एक इकोटोन की सही परिभाषा है। तो दो प्रकार के पारिस्थितिकी तंत्रों के विशेषकर पौधों समुदाय के बीच एक संक्रमण, इसका सही परिभाषा है। अगला क्वेश्चन है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। जी तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के हस्ताक्षर को मानने के लिए निम्न निम्न दिन में से कौन सा माना, माना जाता है? तो विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, जी तो 61 नंबर क्वेश्चन में बोला जा रहा है, जी तो हमारा 61 नंबर क्वेश्चन में बोला जा रहा है मेदिनी पुरस्कार, जी तो मेदिनी पुरस्कार कौन सा मंत्रालय देता है? तो पर्यावरण और वन्य मंत्रालय से प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन है रेड प्लस प्रोग्राम निम्न में से किसके किससे संबंधित है? तो सीबीडी से संबंधित है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है दो कथन दिया गया है जिसमें सही कथन को चूज करना है। तो ऑप्शन के अनुसार जो है कथन एक सही है। एशियाई ब्राउन बादल वायु प्रदूषण की एक परत है जो उत्तरी हिंद महासागर, भारत और पाकिस्तान के हिस्से से कवर, हिस्से को भी कवर कर लेता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है जो बोला जा रहा है प्राथमिक सेल कौन सी सेल है? तो आग्नेय सेल जो है वो प्राथमिक सेल है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन है भारत में, जी हाँ तो भारत में निम्नलिखित राष्ट्रीय उद्यान में से कौन सा व्हाइट विग्स डंक का अंतिम घर है? जी हाँ तो अंतिम घर है। तो इसका सही आंसर दोस्तों नामोरी, जी हाँ तो नामेरी राष्ट्रीय उद्यान असम जो है वो इसका घर है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन है डेसिबल क्या है? तो डेसिबल ध्वनि स्तर का एक माप है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन है, जी हाँ तुम्हारा अगला क्वेश्चन है यदि हम किसी पात्र में पात्र के तल पर द्रव का दाब की गणना करना चाहे तो, तो उसे निर्धारण करने के लिए कौन सी मात्रा अपेक्षित नहीं होगी? तो पात्र के तल की पृष्ठ का क्षेत्रफल वो अपेक्षित नहीं होगी। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन है डब्ल्यू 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 का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो मतलब इसका फुल फॉर्म क्या है? तो वर्ल्ड वाइड वेब जो इसका फुल फॉर्म है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन है, जी हाँ तुम्हारा अगला क्वेश्चन है जहाजों के समय, जहाजों में समय मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण कौन सा होता है? तो क्रोनोमीटर इसका सही उपकरण है। अगला क्वेश्चन है जब रंगीन अक्षरों पर, जी हाँ तो जब रंगीन अक्षरों पर समतल कांच की पट्टी रखी जाती है तो कौन सा अक्षर कम उठा हुआ दिखता है? तो लाल अक्षर जो है वो कम उठा हुआ दिखता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो बोला जा रहा है सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन में साबुन का, जी हाँ तो साबुन का जल, जी हाँ तो साबुन का जल में घोलना घोलने पर जल का पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो ये जो है पृष्ठ तनाव घट जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन बोला जा रहा है, सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ कौन होता है? तो प्रोटीन जो है सब वो सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस अणु, जी तो किसकी अणुसंख्या तथा अनुभार एक समान होती है? तो हाइड्रोजन की अनुसंख्या और अनुभार एक समान होती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन है, कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो एन ए ओ एच। तो अगला क्वेश्चन हमारा है, रसायन का राजा किसे कहा जाता है? तो रसायन का राजा किसे कहा जाता है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों H two S O four को रसायन का राजा कहा जाता है। जी तो H two S O four को रसायन का राजा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, जी तो हमारा अगला क्वेश्चन बोला जा रहा है, पादपों और प्राणियों में यह अंतर है कि पादपों में क्या होता है? तो स्थानगत निरंतर वृद्धि होती रहती है। अगला क्वेश्चन है, रंजक व खाद्य पदार्थ, जी हाँ, तो रंजक व खाद्य पदार्थ बनाने में प्रयोग किया जाता है, तो कैरामल का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, वह पदार्थ जिसकी कमी से डिहाइड्रेशन होता है, तो पानी की कमी से डिहाइड्रेशन होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सा एक सर्वभक्षी नहीं है? तो भालू जो है वो सर्वभक्षी नहीं है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित एंजाइमों में से कौन सा सामान्यतः वयस्क मनुष्य मनुष्यों में विद्यमान नहीं है? तो रेनिन जो है वो वयस्क मनुष्यों में विद्यमान नहीं है। तो चलेंगे अब भाग चार की ओर। तो भाग चार में हमारा जो पूछा जा रहा है वो हिंदी का क्वेश्चन है और सबसे पहले जो है वो गद्य भाग पे आधारित क्वेश्चन है। तो गद्य भाग को पढ़ना हम स्किप करेंगे और चलेंगे हम डायरेक्टली क्वेश्चन की ओर। तो हमारा गद्य भाग वाला क्वेश्चन जो है 81 से स्टार्टिंग है, तो 81 क्वेश्चन नंबर से सबसे पहले चलेंगे। तो 81 नंबर क्वेश्चन में बोला जा रहा है, लेखक के अनुसार, जी हाँ, तो लेखक के अनुसार विज्ञान पर किस विज्ञान पर आश्रित कौन है? तो प्रमाण जो है वो विज्ञान पर आश्रित है। अगला क्वेश्चन है, विज्ञान और जी हाँ, तो विज्ञान और धर्म दोनों का अंतिम लक्ष्य क्या है? तो सत्य की खोज दोनों की अंतिम लक्ष्य है। अगला क्वेश्चन है, एक ही सिक्के के दो पहलू का तात्पर्य क्या है? तो एक विषय के प्रति दो दृष्टिकोण इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है चौरासी नंबर क्वेश्चन में, मनुष्य अधिकांश कैसा बनता है? तो स्वयं से असहाय मानकर मनुष्य अंधविश्वासी कैसे बनता है? तो स्वयं को असहाय मानकर, स्वर्ग के आकर्षण से और नरक के भय से अंधविश्वासी बन जाता है। अगला क्वेश्चन है, विज्ञान किस पर विश्वास करता है? विज्ञान सत्य पर विश्वास करता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है, अंडरलाइन किए हुए शब्द का पर्यायवाची शब्द बताना है। तो धरती का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो धरती का पर्यायवाची शब्द वसुधा होता है। अगला क्वेश्चन है जी हाँ, तो हमारा अगला क्वेश्चन है, नदी का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो तो सरिता होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तो वायु का जो है वो पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो अनिल होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन है गंगा का, जी हाँ, तो गंगा का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो भागीरथी होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तो वसुंधरा का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो पृथ्वी होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तो हमारा अगला क्वेश्चन जो है उसमें पूछा जा रहा है, जी हाँ, तो उसमें पूछा जा रहा है विलोम शब्द, जी हाँ, तो अंडरलाइन किए हुए शब्द का, जी हाँ, तो जिसमें जिसके नीचे लाइन खींचा हुआ है उसका विलोम शब्द बता, बत, बताना है। कहा जा रहा है आध्यात्मिक का विलोम शब्द क्या होता है? तो भौतिकवादी होता है। अगला क्वेश्चन है स्वच्छ, जी हाँ, तो स्वच्छ का विलोम शब्द क्या होता है? तो स्वच्छ का विलोम शब्द दूषित होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन है पंद्रह, सॉरी दोस्तों, परतंत्रता का विलोम शब्द क्या होता है? तो स्वतंत्रता होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, जी हाँ, तो हमारा अगला क्वेश्चन जो है वो खाली स्थान को, सॉरी दोस्तों, मित्र का, जी हाँ, तो मित्र का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो शत्रु होता है। अगला क्वेश्चन है समीस, जी हाँ, तो समीस का पर्यायवाची शब्द, सॉरी दोस्तों, विलोम शब्द क्या होता है? तो निरामिष होता है। तो अगला क्वेश्चन है जो है वो हमारा है घी के दिए जलाना, यानी कि मुहावरा है, तो मुहावरों का अर्थ बताना। तो घी के दिए जलाना का अर्थ क्या होता है? तो खुशी मनाना होता है। अगला क्वेश्चन है सिर चढ़ना, तो बहुत आजादी देना इसका सही आंसर है। तो अगला क्वेश्चन है आम के आम गुठलियों के दाम का अर्थ क्या होता है? तो जिसमें सब लाभ ही लाभ हो, इसका सही अर्थ होता है। अगला क्वेश्चन है लकीर का फकीर होना का क्या अर्थ होता है? तो पुरा-, पुरानी प्रथा पर चलना इसका सही मतलब है। चलेंगे इस वीडियो के सबसे अंतिम क्वेश्चन की ओर और सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन की ओर। तो कहा जा रहा है आटे दाल का भाव मालूम होना, तो इसका मतलब क्या होता है? संसार का व्यवहारिक ज्ञान होना। जी हाँ, तो संसार का व्यवहारिक ज्ञान होना इसका सही मतलब है। तो दोस्तों आप लोग बताइए कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा है। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दीजिए ताकि हर किसी को ये वीडियो मिल सके। और साथ ही साथ दोस्तों जिन लोगों ने हमारे चैनल Study WiFi GK ki DUNIYA को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे के दिए गए रेड बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो हमारे सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। और दोस्तों जिन लोगों ने हमारे जिन लोगों को इस वीडियो को देखने के बाद कोई सूचना, सुझाव या फिर शिकायत है तो नीचे के दिए गए कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।